Om Shanti सभी भाइयों बहनों को आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी master DAATA classes में। जैसे कि आपको हाल ही में एक दुखद खबर सुनने को मिली होगी, जिसमें एक ही दिन में लगभग 107 से ज़्यादा लोगों के मारे जाने की खबर आई है। यूपी, Bihar और Nepal border के पास से। ये पहली बार नहीं हुआ है जब इतना बड़ा हादसा हुआ है। हर साल 1500 से 1700 लोगों के मारे जाने की खबर आती है। यह आंकड़ा प्राकृतिक आपदाओं में होने वाली मृत्यु में सबसे ज़्यादा है, पर फिर भी इस क्षेत्र में काफ़ी काम करना बाकी है और लोगों में जागरूकता फैलानी तो बहुत ज़रूरी है। यह आंकड़ा सोच से कहीं ज़्यादा बड़ा है, तो ज़रूरी है सरकार इस पर और काम करे और लोगों को इस पर जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। तो इन्हीं बातों का ध्यान रखते हुए आज हम शुरू करते हैं आज का लेक्चर, जिसमें हम बिजली यानी जो lightning होती है उसके हर पहलू को समझेंगे, उनसे बचने के उपाय भी देखेंगे और जो कुछ रूढ़िवादी सोच है, अंधविश्वास है या फिर आप मिथ कह सकते हैं, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। और लास्ट में सबसे van de graaff generator यानी वो इलेक्ट्रिकल डिवाइस जिससे कि आप घर पर बिजली को पैदा करने का एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। तो ये कुछ ट्वीट है जिसमें नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी कंडोलेंस यानी अपना दुखद दुखद प्रकट कर रहे हैं इस समाचार को सुन करके। nitish kumar जी जो वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं Bihar के, उन्होंने भी चार चार लाख चार चार लाख रुपए देने का वादा किया मृतकों के परिजनों को। और ये एक इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने एक इंडियन सब कॉन्टिनेंट का उन्होंने एक मैप लॉन्च किया है, यानी पैटर्न नोट किया है, जिसकी वजह से आपको देखने को मिलेगा कि जो नॉ जो नॉर्दर्न सेंट्रल रीजन है, ये यूपी Bihar वाला हो गया, ये ईस्टर्न साउदर्न रीजन हो गया, उड़ीसा वेस्ट बंगाल हो गया, और ये इधर कर्नाटक और महाराष्ट्र का जो वेस्टर्न साउदर्न एरिया है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा किस तरह से जो फ्रीक्वेंसी है lightning होने की वो काफ़ी ज़्यादा होती है पर ईयर। अगर आप Death की बात करें तो लगभग 1500 से आंकड़े बढ़ते बढ़ते लगभग छब्बीस सौ, सत्ताईस सौ, अट्ठाईस तक भी बढ़ता जा रहा है जो दिन पर दिन। 2018 में इसको लास्ट रिकॉर्ड किया था 328 के बाद, ये दो महीने का ही रिकॉर्ड है। और इससे हमें ये पता चलता है कि गवर्नमेंट को भी इसमें काफ़ी काम करना बाकी, क्योंकि जो नंबर ऑफ Death है ड्यू टू the lightning वो सबसे देश में सबसे ज़्यादा हो रही है। और बहुत सारे इंस्टीट्यूट भी इसमें खड़े करने चाहिए जो कि आप सेल्फ रिलायंस होकर के, मतलब यूएस फर्म्स वगैरह पे डिपेंड ना हो के अपने खुद भी आप ऐसे सॉफ्टवेयर डेवलप करें, ऐप डेवलप करें, जिससे कि होता है, जिससे कि लोगों में जागरूकता फैलाई जा सके और लोगों को इन डेथ्स होने वाली Death से बचाया जा सके। गवर्नमेंट ने कुछ मेजर्स लिए हैं इनमें, जैसे कि कर्नाटक की गवर्नमेंट ने सिडुलू ऐप निकाला। सिडुलू मतलब lightning को कहते हैं कन्नड़ भाषा में। दामिनी ऐप है, Indian Institute of Tropical Management Pune ने निकाला है। वज्रपात आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट निकाला है। यूपी में एक मैसेज अलर्ट सिस्टम यूज़ किया जो कि आपको 30 से 35 मिनट पहले अलर्ट पर पहुंचा देगा, जिससे कि आप lightning जो lightning होने वाला है, जो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स है, आप उनसे दूर रह सकें। Bihar में भी एक ऐसे lightning सेंसर लगा दिया गया, इंस्टॉल कर दिया भी गया में 2019 में, और भी सेंसर लगाने बाकी हैं। और उड़ीसा में देखने को मिला कि इन सेंसर lightning सेंसर्स को वहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद लगभग 30% की जो गिरावट है Death में वो देखने को मिली है। अब lightning सेंसर काम कैसे करता है, ये कहते हैं जो क्यूमुलोनिम्बस cloud है, यानी वो cloud जिसमें कि वाटर होता है, रेन होता है, मतलब वाटर होता है जो कि बारिश करती है और चार्ज को अकोमुलेट करके lightning करवाती है, इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज को प्रमोट करती है। उन cloud को 20 से 40 किलोमीटर के रेडियस में स्कैन करता है और 30 से 35 मिनट पहले एक अलार्म बजा देता है, जिसकी वजह से आपको ईजिली आप वहाँ से एवैक्यूएट हो जाओ और ताकि आपको lightning वाले एरिया से दूर हो सको। अब सबसे पहले बात करते हैं कि lightning फॉर्म कैसे, यानी कौन सी साइंस है इसके पीछे जिसकी वजह से बिजली पैदा होती है, यानी बिजली चमकती है आसमान में। लेकिन उससे पहले हमें ये पढ़ना ज़रूरी है कि बादल किस तरह बनते हैं, क्योंकि बादल से ही बिजली बनती है। तो अब बात करते हैं वाटर साइकिल में। वाटर साइकिल में दो प्रिंसिपल प्रोसेस होते हैं, एक होता है एवापोरेशन और दूसरा होता है कंडेंसेशन। एवापोरेशन होता है लिक्विड सरफेस में। अब वाटर मॉलिक्यूल्स के पास हाई एफिनिटी होती है हीट को अब्जॉर्ब करने की। जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उन्होंने जब सफिशिएंट अमाउंट में हीट गेन कर लेते हैं ताकि जो अपना बैरियर है, जो उसकी बाउंड्रीज है वाटर सब मॉलिक्यूल्स की, आपको इसमें देख रहा होगा, दिखाई दे रहा होगा अगर लाइट ब्लू स्काई कलर की जो बाउंड्री है उसको जब वो तोड़ देते हैं तो वेपर के फॉर्म में ऊपर उठने लगते हैं। अब आपको डिफरेंस पता होना चाहिए एवापोरेशन और बॉइलिंग में क्या डिफरेंस होता है। एवापोरेशन जो होता है टॉप सरफेस होता है, जबकि बॉइलिंग जो होती है बॉटम सरफेस से हीटिंग होती है। ऑब्वियस है जब कोई टॉप सरफेस से हीट करोगे तो यूनिट डायरेक्शन आप एक ही डायरेक्शन में आप उसे वाटर वेपर्स को खींच सकते हो, लेकिन अगर बॉटम सरफेस आप किसी को हीट करोगे तो ऊपर बहुत सारे ठंडे मॉलिक्यूल्स होंगे, बीच में भी कई सारे लिक्विड मॉलिक्यूल्स होंगे, तो वो आपस में कोलिजन होगा, जिसकी वजह से जो उतनी एनर्जी गेन नहीं कर पाता है जितनी वो जो टॉप सरफेस वाला गेन कर सकता है। इसलिए बॉइलिंग में टाइम भी लगता है और साथ साथ जो जो उनकी जो स्टीम होती है, जो वेपर होता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर देखने को मिलता है। अब कंडेंसेशन की बात करें, जब वेपर ऊपर उठ रहा है, ठीक है, आपको मैंने इतना बता दिया वेपर कैसे बना। अब वेपर जब ऊपर जा रहा है, ऑल्टीट्यूड पे जाएगा, तो वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो काफ़ी ठंडा है। उसकी वजह से क्या होता है, जो वाटर मॉलिक्यूल है, जो वेपर मॉलिक्यूल है, सॉरी, जो मॉइस्चर है, वो अपनी एनर्जी को डिसिपेट करता है और एक रेन के यानी वाटर ड्रॉपलेट के फॉर्म में आ जाता है। रेफ्रिजरेटर जो आप यूज़ करते हो घर में, डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर होते हैं, वो भी सेम प्रिंसिपल पर काम करते हैं। कैसे करते हैं, आप कंपेयर करो कि एक एटमॉस्फेयर को और रेफ्रिजरेटर कंपेयर करते हैं, ठीक है। अब रूम टेम्परेचर पे आपने खाना रखा फ्रिज के अंदर और एटमॉस्फेयर में पानी रखा है, ठीक है, सिंपल जो रहा। अब वो सन क्या करेगा, उस पानी को हीट करके वेपर बनाएगा। इट मीन्स उसने इनर वाटर मॉलिक्यूल ने हीट एनर्जी गेन कर ली, अब वो ऊपर की तरफ उठ रहा है, ऊपर ठंडा है, वहाँ पे हीट डिसिपेट करेगा। अब खाने की तरफ देखते हैं, खाना फ्रिज में रखा सत्ताईस डिग्री सेल्सियस रूम टेम्परेचर। अब जैसे ही जैसे वो ऊपर की तरफ जब खाना है उसमें जब फ्रिज का टेम्परेचर कितना है, हल्का काफ़ी कम temperature compare to room temperature, मतलब पंद्रह डिग्री पे होगा, दस डिग्री पे होगा, तो वो क्या करेगा, हाई एनर्जी जो फूड के जो मॉइस्चर है फूड उसको गेन खींच लेगा अपनी तरफ, ठीक है, यानी हीट डिसिपेट कर दी फूड ने, उसे वो ठंडा हो गया, समझ गए। सेम एटमॉस्फेयर में ऐसे हुआ था, जब वाटर मॉलिक्यूल ने हीट डिसिपेट करी तो लिक्विड फॉर्म में आ गया, समझ गए, ठीक है। अब अगर ज़्यादा वाटर मॉलिक्यूल और हाइट पे आएगा तो स्नो स्नो के फॉर्म में या हेल के फॉर्म में आके नीचे आ जाएगा। अब इस पूरे प्रोसेस को एक बार समराइज करते हैं। Total vapour cycle, water cycle क्या होती है, सबसे पहले वाटर एब्जॉर्ब करता है, मतलब हीट एब्जॉर्ब करता है वाटर मॉलिक्यूल, फिर एवापोरेशन होता है यानी वेपर फॉर्म में आता है, कंडेंसेशन हीट डिसिपेट करके लिक्विड फॉर्म में आता है, और अगर हाइट पे जाएगा तो स्नो स्नो बन जाएगा या फिर हेल बन जाएगा और फिर अर्थ की ग्रेविटेशनल पुल से नीचे आ जाएगा। अब बात करते हैं इलेक्ट्रिकल स्टॉर्म कहता है। इलेक्ट्रिकल स्टॉर्म cloud की वजह से हमने cloud देख लिया, cloud यानी बारिश कैसे होती है हमने ये पूरा देख लिया। अब अब बीच बीच में बिजली कैसे खड़कती है ये देखना बहुत ज़रूरी है। Lightning के lightning होती है यानी एक इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज फेनोमेना है। So how does the charge, तो जो बादल होता है वो किस तरह से चार्ज एक्वायर कर लेते हैं। आपको पता है जो क्लाउड्स होते हैं उसमें मिलियंस एंड मिलियंस और ड्रॉपलेट होती हैं वाटर की, चाहे आप सॉलिड लिक्विड गैस तीनों फॉर्म में वेट वेप जो वाटर होता है एग्जिस्ट करता है। सॉलिड फॉर्म में आइस के फॉर्म में रहता है, लिक्विड फॉर्म में आपको रेन मैंने बता दिया था हाई ऑल्टीट्यूड में जाए फिर हीट डिसिपेट करके लिक्विड होगा, और गैशियस फॉर्म में मॉइस्चर आपको पता है ऊपर की तरफ वेपर उठ रहा है। जब एवापोरेशन और कंडेंसेशन हो रहा था, ठीक है, जब एवापोरेशन और कंडेंसेशन हो रहा था तो ड्रॉपलेट आपस में टकरा रहे थे, ठीक है, एवापोरेशन ऊपर होता है, कंडेंसेशन नीचे, तो एक ऊपर जाता है एक नीचे, मॉइस्चर ऊपर आता है बर्फ़ नीचे आ रही थी, आपस में टकरा रहे थे। उसकी वजह से क्या है, जब मॉइस्चर हल्का होगा तो मॉइस्चर ऊपर की तरफ उठ रहा है और बर्फ़ नीचे आए, तो उसकी वजह से जब भी कोई नीचे होती तो भाई चीज़ है वो कुछ ना कुछ खींच के आएगी, तो मॉइस्चर हल्के हैं वो कहते हैं चलो दे लो लेकिन हमें नीचे मत खींच के ले जाओ, हम ऊपर जा रहे हैं। तो उन, उन्होंने अपने इलेक्ट्रॉन दे दिया, आइस इलेक्ट्रॉन ले लिया, अब उस पर चीज़ ज़्यादा हो गई तो अब वो भारी हो गई, अब वो नीचे की तरफ आएगा। उसके बाद अचानक से हवा चलती बहुत तेज़, जब एयर करंट ऊपर की तरफ उठती है भाप के साथ वो भी उठती है, तो आपस में क्या होता है वहाँ जो बादल होते हैं, बादल लगभग पैंतीस से चालीस किलोमीटर होते हैं। अर्थ से लेके जो बादल का सरफेस आपको जो दिखाई देता है ज़मीन से वो एक या दो किलोमीटर की हाइट पे होगा, लेकिन अगर आप आ, उस दो किलोमीटर के ऑल्टीट्यूड पे जाओगे तो आपको देखोगे पैंतीस से चाल सॉरी बारह से तेरह किलोमीटर की हाइट पे बादल ही बादल है, यानी बारह तेरह किलोमीटर आपको कुछ नहीं दिखा देगा, सिर्फ बादल ही बादल होगा। जब एयर करंट ऊपर जाती है बादलों में तो वहाँ पे क्या होता है, शेक होता है, पूरा बादल एक तरह शेक हो जाएगा। उसकी वजह से क्या होगा, जो जो नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज मैंने बताया ना, बर्फ़ है, बर्फ़ ने उसका खींच लिया था इलेक्ट्रॉन, मॉइस्चर का, मॉइस्चर या वेपर का इलेक्ट्रॉन उसने खींच लिया, वो भारी हो गया, वो नीचे सेटल हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज नीचे सेटल हो गया। कोई भी चीज़ गेन करती है तो नेगेटिव आती है और कोई चीज़ लूज़ करती है तो पॉजिटिव, यानी अच्छा है किसी ने कोई दे दिया है, जब कोई दे देता है तो अच्छा इंसान होता है ना, तो पॉजिटिव होगा। अब पॉजिटिव वो टॉप सरफेस भी होगा और जो नेगेटिव होगा नीचे होगा। इसकी वजह से क्या होगा, एक नेगेटिव पोटेंशियल, नेगेटिव और पॉजिटिव आयंस की वजह से, इलेक्ट्रॉन्स की वजह से क्या होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगी। उस इलेक्ट्रिक फील्ड से क्या होगा, आपको ये दिख रहा होगा नेगेटिव और पॉजिटिव है, इसे इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हुई है, ठीक है। अब ये क्या करेंगे, वो नीचे की तरफ नेगेटिव है। अब अर्थ देखो, अर्थ क्या एक न्यूट्रल बॉडी होती है, हर ऑब्जेक्ट इस अर्थ में जो भी है वो न्यूट्रल है, यानी उसमें पॉजिटिव भी है नेगेटिव है। अब आप कहोगे अर्थ है, ह्यूमन है, इन सब में चार्ज कैसा है। अब आप खुद ही सोचो, हर चीज़ किसकी बनी है, सेल की बनी है। अगर लिविंग की बात करते हैं, नॉन लिविंग भी आप वुड वुड की बात करो, प्लांट्स की बात करो, सब सेल से बना। और सेल किससे बने, सेलुलोज, चाइटिन, इन सब के सेल वॉल होती है, न्यूक्लियस वॉल होती है, प्रोटीन होते हैं, विटामिन होते हैं, ये सब किससे बने होते हैं, ये सब carbon carbon hydrogen oxygen hydrocarbon के डेरिवेटिव तो होते हैं। तो ultimately at the end of the story ये सब किसके बने होते हैं, एलिमेंट्स से बने होते हैं, एलिमेंट्स यानी एटम से मिलके बने होते हैं, ठीक है। अब अर्थ में भी एटम से मिलके बनी होगी, बहुत सारे एटम्स हैं। अब जो जो cloud है, cloud का जो लोअर सरफेस है वो किसका था, नेगेटिव चार्ज था, क्योंकि आइस है ना वहाँ पे भारी चीज़ थी, एयर करंट ने भारी चीज़ नीचे कर दी, हल्की चीज़ ऊपर रह गई।
पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड वहाँ पे जनरेट होगी। उसकी वजह से क्या होगा, जो अर्थ है, ठीक है, अर्थ का आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे भी जो अर्थ न्यूट्रल थी, अब नेगेटिव चार्ज की वजह से क्या है, रिपल करेगा। जो लाइक चार्जेस होते हैं वो रिपल करते हैं ना, और अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट करते हैं, तो नेगेटिव और पॉजिटिव ये आपस में अट्रैक्ट करेंगे। अब क्वेश्चन ये है कि चलो ठीक है, अब इस इट मीन्स यहाँ बिजली के नीचे, लेकिन अभी बिजली नहीं गिरेगी। अब आप ये कहोगे जब ये cloud है, cloud में बहुत सारा नेगेटिव चार्ज एक्युमुलेट हो गया, बहुत सारा, ठीक है, और जो जो अर्थ है यहाँ पे बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज है, यानी अनलाइक चार्ज है, इट मीन्स यहाँ पे अट्रैक्ट होंगे आपस में और यहाँ पे lightning फॉल होगी। पर ऐसा नहीं है, वेट, क्योंकि अब लेकिन इन दो के बीच में क्या है, जो ये अपोजिट चार्ज है, ठीक है, ये आपस में अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ऐसा क्या होगा जब ये lightning फॉल होने कौन सी कंडीशन, जो आज जो एयर है इन दोनों के बीच में एयर है, वैक्यूम तो है नहीं ना जो lightning फॉल हो, वैक्यूम होता तो तुरंत lightning हो सकती थी, लेकिन यहाँ पे एयर है, एयर आपको पता है बैड कंडक्टर या फिर इंसुलेटर की तरह काम करता है इलेक्ट्रिसिटी के लिए, तो, तो यहाँ पे कैसे, यहाँ पे lightning कैसे होगी, तो यहाँ पे इसका आंसर है एयर आयनाइजेशन होगा। एयर आयनाइजेशन या प्लाज्मा भी कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा। अभी तो हमने देख लिया क्लाउड्स में ten of thousands of volts per inch में, ठीक है, ten of thousands of volt per inch की इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे डेवलप हो चुकी है। अब इतनी स्ट्रॉन्ग और इतनी डेंस इलेक्ट्रिक फील्ड होगी तो जो आसपास की जो सराउंडिंग एयर है, क्लाउड्स के आसपास है, जो अर्थ के जो सरफेस है, वहाँ जो पॉजिटिव चार्ज की वजह से जो एयर होगी वो क्या है, हाईली आयनाइज हो जाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा, जो एयर है वो पॉजिटिव आयंस और इलेक्ट्रॉन्स पे टूट जाएगी, ठीक है। अब ये एयर आयनाइजेशन कैसे होता है, ये, ये जो एयर आयनाइजेशन होगा ये क्यों होगा, अभी इससे क्या होगा, ठीक है, इसका सिग्निफिकेंस भी तो होना चाहिए। ये कंडक्टिव पाथ की तरह बना, कंडक्टिंग पाथ बनाएगा जिससे कि जो चार्जेस हैं ट्रांसफर हो सके, और जब चार्ज ट्रांसफर होंगे तो यहाँ पे एक lightning होती है, आपको पता है बिजली कड़कती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कंडक्टर जो होते हैं वो क्यों होते हैं कंडक्टर, यानी उसमें क्या खासियत होती है जो कि इन्हें कंडक्टर कहते हैं। अक्सर आपने मेटल का नाम सुना होगा, मेटल कंडक्टर, लेकिन क्या खासियत है, क्या कैरेक्टरिस्टिक होती है कंडक्टर होने के लिए। सबसे पहले एटम होते हैं, एटम के इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन सेंटर में एक्यूमुलेट होते हैं इनसाइड द न्यूक्लियस, जबकि इलेक्ट्रॉन का क्या होता है रिवॉल्व करते हैं इन सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स में। इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज, अब जो न्यूक्लियस है वो पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि न्यूट्रॉन नेगेटिव और प्रोटॉन पॉजिटिव, तो न्यूक्लियस क्या है अट्रैक्ट करता है इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज को, यानी इलेक्ट्रॉन्स को। अब इलेक्ट्रॉन्स आपस में तो रिपल कर रहे हैं और जो उसको खींच रहा है, ठीक है, प्रोटॉन खींच रहा है और इलेक्ट्रॉन आपस में रिपल कर रहे हैं, तो इतनी एनर्जी नहीं हो पाती प्रोटॉन को ताकि वो इतने सारे उनको मतलब जो उनकी जो रिपल्सिव पावर है उसको ओवरकम कर सके और अट्रैक्टिव पावर को बढ़ा सके। और अगर भी इस केस में अगर आपने ऑक्सीडेशन करा दिया, जो अक्सर जो एटमॉस्फेयर में आपको देखने होगा lightning, वो ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन क्या होता है ये भी आप जान लीजिए, जब बात चली रही तो ऑक्सीडेशन में क्या होता है, जब ऑक्सीजन आ जाती है विद ऑक्सीजन रिएक्शन करती है, ऑक्सीजन रिएक्शन करेगी तो ऑक्सीजन के हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव, अब हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जब किसी के साथ रिएक्शन करेगा, पॉजिटिव एटम के मेटल के साथ रिएक्शन करेगा, तो ऑब्वियस है कि वो इलेक्ट्रॉन जो उस एटम में जो नेगेटिव पार्ट है उसको डिस्प्लेस करेगा, उसको रिप्लेस करके खुद आएगा। तो जब बहुत सारा जब वो नेगेटिव चार्ज रिप्लेस करेगा तो इस तरह से एयर जो होती है उसमें आयनाइजेशन होता है, यानी नेगेटिव चार्ज सेपरेट होता है, पॉजिटिव चार्ज सेपरेट होता है। तो आई होप आपको इतना समझ में आएगा किस तरह एयर आयनाइजेशन होता है, किस तरह प्लाज्मा बन जाता है और किस तरह से कन्वेक्टिव कंडक्टिव पाथ बन जाता है between the clouds and the earth surface.
अब स्टेप लीडर्स की बात करते हैं। स्टेप लीडर्स आपको एटमॉस्फेयर में देखने को मिलेंगे, इस तरह से लीडर्स बने होते हैं, बहुत सारे ब्रांचेस बनी होती हैं जो बिजली कड़कती है उसकी। इसके बारे में बात करते हैं ये क्यों बनती है। अब इसके दो कारण साइंटिस्ट को मानते हैं, साइंटिस्ट ऐसे दो कारण मानते हैं। एयर इक्वली आयनाइज नहीं हो पाती, एयर को जितना आयनाइज होता है, क्योंकि हर मीडियम में जो क्लाउड्स होते हैं, क्लाउड्स तो अनइवन सरफेस होता है ना, चाहो तो ऐसे तो नहीं कि नीचे प्लेट रखी उसके ऊपर हमने cloud बिछा दिया, ऐसा तो नहीं होता कि नीचे से एकदम फ्लैट होने चाहिए। अब एयर जो क्लाउड्स होते हैं वो चाहो तो अनइवन उनका सरफेस होता है, उसकी वजह से क्या होता है, एयर जो जो आसपास उनके सराउंडिंग है वो इक्वली आयनाइज नहीं हो पाती, जिसकी वजह से इस तरह के जो स्प्लिट पैटर्न्स आपको जो ब्रांचेस देखने को मिलती है। और दूसरा कारण मैंने आपको बता ही दिया, दूसरा कारण मैं आपको इस डायग्राम में बना के दिखाता हूँ। आपने बचपन में इस तरह के क्लाउड्स बनाए होंगे, यानी नीचे सरफेस है तो इसमें क्या है, जो नीचे का सरफेस ये नेगेटिव चार्ज इक्वल अमाउंट पे होगा और जो अर्थ सरफेस ये पॉजिटिव चार्ज, तो इस कंडीशन में, ठीक है, और आपकी जो एयर है ये भी आयनाइज हो चुकी है, ठीक है, यहाँ पे एयर है। तो अब इस समय जो आपके lightning जो बोल्ट होते हैं वो डायरेक्टली ऐसे पड़ते हैं, इतने स्ट्रॉन्ग पड़ते हैं, लेकिन ये आइडियल कंडीशन ऐसा होना चाहिए। लेकिन होता कैसे, आपने इस तरह के cloud देखे होंगे, ये अनइवन सरफेस को, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज होगा, यहाँ पे नेगेटिव और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज होता है। तो जो इस एरिया में ज़्यादा नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पे जो अर्थ है ये पॉजिटिवली चार्ज है, तो यहाँ पे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है कि यहाँ पे lightning हो सकती है, ठीक है, यानी lightning फॉल होने का ये एरिया ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पे पैरेलल सरफेस नहीं है। अब दूसरा का एक बार जब अगर जो ये लीडर्स बन चुके हैं, ठीक है, once began the step leader, ये रिमेन लगातार रहते हैं जब तक करंट पूरा फ्लो नहीं हो पाता है। जो लीडर पहले पहुँच जाएगा धरती की तरफ, यानी वो रास्ता बता दे, जो जो लीडर गया, यानी जो cloud है, cloud से निकल के जब धरती की तरफ पहुँच रहा है धीरे धीरे, तो वो क्या करता है, एक इमेजिन करिएगा cloud से निकल के एक लीडर ब्रांच है वो नीचे की तरफ आ रही है। मैं आपको वीडियो में, अगली वीडियो में आपको दिखाऊंगा उसमें कैसे लीडर बनते हैं। वो जब वो धरती की तरफ पहुंचेगा तो क्या रास्ता बनाता है जिससे कि सारा का जो cloud का चार्ज है वो धरती की तरफ आएगा, बहुत ही in, in a fraction of second, one of hundred of second आता है, ठीक है, हंड्रेड सेकंड में आता है, तुरंत आता है। बादलों को देख लिया, ठीक है, बादल आपको समझ गए, कंडक्टिंग पाथ किस तरह बन गए, एयर आयनाइज हो चुकी है। अब धरती की तरफ चलते हैं, धरती में इस समय क्या हो रहा है, ठीक है, उससे पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। आपने जो पिछले वीडियो मैंने आपको दिखाई है उसमें आपने लिखा होगा लास्ट में, वीडियो के लास्ट में आपको एक स्ट्रेट लाइन दिखाई देगी, बहुत ही इंटेंस लाइट जो आपकी जो जैसे लाइट जैसे lightning गिरी है, तो वो क्या सबसे पहले स्टेप लीडर जो अर्थ के साथ कॉन्टैक्ट बनाती है, वहीं से सारा चार्ज एक्युमुलेट होता है और बाकी जो होती है वो डिसअपियर होती है at in the fraction of the second के अंदर ही अंदर। हम पॉजिटिव स्ट्रीमर्स की बात करते हैं, अर्थ में से भी एक आयनाइज मीडियम हो रहा है, ऊपर की तरफ आपको दिख रहा हो, जैसे कि इस वीडियो में आपको दिखाई दे रहा होगा, जो सबसे पहले लंबी उठेगी, ठीक है, जो सब जैसे कि इसने जो इसने सबसे पहले कॉन्टैक्ट बना लिए, सारा चार्ज इसमें है और ये जो जितना भी है ये सारा डिसिपेट होगा। अब जैसे ही इसके बीच में कॉन्टैक्ट होगा, बहुत ही ब्राइट वाइट जो आपका जो लाइट होगी, ठीक है, ब्राइट ब्लूइश लाइट होगी, बहुत अचानक से दिखाई देगी, जिसकी वजह से जो उसका टेम्परेचर होगा लगभग फिफ्टी थाउजेंड डिग्री फ़ारेनहाइट की आपको अलग अलग सोर्सेज में अलग अलग दिखा देगा, जहाँ fifty degree fifty thousand degree Fahrenheit है fifty two thousand degree Fahrenheit है fifty three thousand degree Fahrenheit, लेकिन हम आइडियल का एवरेज मानते हैं फिफ्टी थाउजेंड डिग्री फ़ारेनहाइट है। अगर आप इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करोगे, आपने पढ़ा होगा सिक्स सेवन क्लास में जो डिग्री फ़ारेनहाइट है is equal to nine by five of degree Celsius plus thirty two है। इससे कैलकुलेट करोगे तो लगभग twenty seven thousand seven hundred thirty twenty seven thousand seven hundred thirty six degree Celsius होगा, करीब करीब सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार डिग्री सेल्सियस। यानी जो ये टेम्परेचर सूरज के सरफेस से लगभग तीन से चार गुना ज़्यादा है, समझ है ना, सूरज के सरफेस से तीन से चार गुना ज़्यादा टेम्परेचर है। अब इससे क्या होगा, जब इतना सारा जो टेम्परेचर निकलता है सन के सरफेस से भी थ्री से फोर टाइम ज़्यादा टेम्परेचर रिलीज़ हुआ तो उसकी और बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट हुई है। उसकी वजह से क्या जितने भी आसपास की जो एयर है, आयनाइज एयर तो ठीक है, लेकिन जो और भी जो थोड़ी दूर में होंगे उतना ज़्यादा टेम्परेचर से सारी आयन जो गैस है वो बहुत ही हीट हो जाती है। और जब भी हीट होंगी तो जब आपको जो हाई जो गर्म चीज़ होती है बहुत तेज़ भागती है, हल्की होती है तो बहुत तेज़ भागेगी वो जो गर्म हवा lightning के सोर्स है जहाँ पे lightning स्ट्रक हुई है उससे बहुत दूर भागेगी। उसकी वजह से जब वो ठंडे जो एयर है जहाँ पे जहाँ पे lightning इतनी नहीं हो रही है, ठीक है, वहाँ जो ठंडी हवा होगी उससे जब टकराएगी तो बहुत एक बहुत thunderclap आएगा, बहुत बिजली से आवाज़ आएगी, तो वही आवाज़ आप सुनते हो। ये क्या है जब जब हॉट एयर कोल्ड एयर से टकराती है तो बहुत तगड़ा एक शॉक वेव होती है, सुपरसोनिक स्पीड से जाती है। उस सुपरसोनिक स्पीड की वजह से जब शॉक वेव जब हॉट एयर कोल्ड एयर से जाकर टकराती है तो वहाँ पे एक साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से आपको जो थंडर की आवाज़ है वो आपको देखने को मिलती है। अब टाइप्स ऑफ स्ट्राइक क्या होती है? टाइप्स ऑफ स्ट्राइक की चार तरह की होती है। सबसे पहले cloud टू ग्राउंड होती है, सबसे पहले इंट्रा cloud होती है, इसे मैंने तीन ही दिखा रखी लेकिन समझाता हूँ। ये इंट्रा cloud होती है जो विद इन द cloud होती है, ये इंटर cloud होती है जो दो आपस के cloud के बीच में होती है। एक cloud टू ग्राउंड आपको मैंने बता दिया है, और एक होता है ग्राउंड टू cloud. अब ये कुछ बेसिक टाइप्स ऑफ lightning की बात करें, टाइप्स ऑफ ने स्ट्राइक्स देख लिया, अब टाइप्स ऑफ lightning के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले शीट lightning है जिसमें आपको साउंड भी सुनाई देगी और लाइट भी दिखाई देती है, अपर एटमॉस्फेयर में ही होती है। आपको मतलब इसमें आपको स्ट्राइक्स वगैरह देखने को नहीं मिलती है, बादलों के अंदर ही होती है। हीट lightning आपको काफ़ी दूर पे सिर्फ लाइट ही लाइट दिखाई देती है, आपको आवाज़ सुनाई नहीं देती है। बॉल lightning बहुत ही रेयर फेनोमेना है जिसमें आपको बॉल तरह की दिखाई देती है lightning की। रिबन lightning में आपको जब लाइट स्ट्राइक होती है अर्थ पे तो एक हवा चलती है, ठीक है, आयनाइज एयर काफ़ी दूर तक जाती है, जिसकी वजह से क्या हो पैटर्न एक पैरेलल लाइंस बनने लगती है, जिस जो कि जैसे कि आप इस फिगर में देख रहे होंगे। अब ये बीट lightning और मोती जिसे कहते हैं, ये ये ब्रेकअप की तरह दिखा देती है, यानी कि टू सेगमेंट्स में दिखा देती है, जिसकी वजह से बीट कहते हैं, मोतियों की माला भी मोतियों की बिजली भी कहते हैं इसे। अब अपर एटमॉस्फेयर यानी स्ट्रेटोस्फीयर में जो होती है दो तरह की होती है, ब्लू स्पिरिट होती है, रेड स्पिरिट होती है। ब्लू स्पिरिट मैं इस डायग्राम में समझाता हूँ। ब्लू स्पिरिट आप इसे कह सकते हैं, ये रेड स्पिरिट हो गई, ये आपको एलवीज होती है जो ग्रीन कलर की होती है, और जो ये नॉर्मल जो lightning है वो अपने जो जो अर्थ की तक आती है उसे ऐसे कहते हैं। अब van de graaff generator की बात करते हैं, इसके इन्वेंटर थे अमेरिकन फिजिसिस्ट थे रॉबर्ट जेमिसन van de graaff जी थे, जो कि 1931 में एक generator को इंट्रोड्यूस करते हैं, इन्वेंट करते हैं, जो कि टेन ट्वेंटी मिलियन वोल्ट तक के वोल्टेज को डेवलप करने के लिए कैपेबल होता है। ये कांस्टेंट करंट होता है, दो तरह की डिवाइस होती है, कांस्टेंट करंट डिवाइस होती है, कांस्टेंट वोल्टेज डिवाइस होती है। कांस्टेंट वोल्टेज डिवाइसेज जो होती हैं आपकी बैटरीज वगैरह होती है जो twelve point seven five voltage की होती हैं, आपकी जो ऑटोमोबाइल्स वगैरह में लगती हैं।
आप हेडलाइट जलाते हो या विंडशील्ड चलाते हो तो उसमें लगभग वोल्टेज सेम ही रहता है, करंट कंज्यूम होती है, ठीक है। इस तरह ये कांस्टेंट करंट होती है। जो van de graaff generator है इसमें करंट कांस्टेंट रहती है, लेकिन वोल्टेज पोटेंशियल ऊपर नीचे होता है। दो तरह के van de graaff generator होता है, एक हाई वोल्टेज पावर सप्लाई वाला होता है, बेल्ट बेल्ट एंड रोलर वाला होता है। बेल्ट एंड रोलर अक्सर ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं बेल्ट एंड रोलर वाला ये है। ये आप देखते हैं जब भी इसमें आपको वीडियो दिखाता हूँ मैं अगली, इसमें आप जिससे कि आपको समझ आएगा van de graaff generator कैसे काम करता है। I hope आपने अभी जो वीडियो देखी उसमें आपको समझ में आ गया van de graaff generator काम कैसे करता है। हम lightning सेफ्टी की बात करते हैं, यानी कौन कौन से डूज एंड डोंट्स है जो कि आपको नहीं करने चाहिए ताकि आप lightning में सुरक्षित रह सकें। दो पैरामीटर पे चेक करेंगे, आप अगर बाहर हैं तो भी चेक करेंगे और अगर आप अंदर हैं तो इनसाइड आउटसाइड दोनों पर्सपेक्टिव देखें। ओपन व्हीकल जैसे कि मोटर कार है, ट्रैक्टर्स हैं, ओपन कार जो कन्वर्टेबल कार्स होते हैं उसमें भी आपको नहीं रहना है। कंस्ट्रक्शन मशीन, जेसीबी, बुलडोज़र है, इन सारी जो मशीनरी है जो जो आपका कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है इनमें भी इसमें भी आप सेफ नहीं है। भले इसमें टायर है, ये भी आपका मिथ है, ये मैं भी आपको आगे बताऊंगा। मैंने बताया था मैं आपके सारे मिथ जो हैं उन सबको क्लियर करूंगा। ओपन फील्ड्स है, बहुत सारे जो ओपन फील्ड है, पार्क है, गार्डन्स हैं, टॉल ट्रीज़ होते हैं। बताया ना कि जब भी lightning होती है तो पॉजिटिव स्ट्रीम दौड़ती है। सबसे पहले जो अर्थ से पॉजिटिव स्ट्रीम जो सबसे ऊपर जाती है और जो क्लाउड्स आती है वो जो सबसे पहले मिलेगी वहीं से सारा चार्ज डिसिपेट होगा, वहीं lightning गिरती। तो ऑब्वियस है जो बिल्ड लंबी लंबी जो आपके पार्क हैं, मतलब जो लंबे लंबे आपके जो ट्रीज़ हैं, बिल्डिंग है, उसमें ऑब्वियस है कि सबसे पहले बिजली वहीं गिरेगी। तो आपको लंबे ट्रीज़ हैं, शेल्टर है, उनमें नहीं आना चाहिए। जो छाया है, खुले एरिया है, वहाँ पे छाया वहाँ पे भी नहीं जाना चाहिए। आपको बंद कमरे में ही रहना है। आपको एलिवेटेड प्लेसेस में जो काफ़ी ऊंचाई पे उनमें भी नहीं जाना है, ठीक है। अम्ब्रेला आप नहीं लो क्योंकि जो अम्ब्रेला है उसके टिप भी एक मेटलिक होती है और हैंडल भी मेटलिक है, तो उसमें ज़्यादा चांस है कि वहाँ पे एक कंडक्टर की तरह बिहेव करके lightning उस पर फॉल हो सके। ना फॉरेस्ट एक शेल्टर, अगर आप फॉरेस्ट में हो तो छोटे पेड़ों के नीचे लो, ताकि क्योंकि जो बड़े पेड़ हैं जो ज़्यादा करीब होते हैं बिजली गिरने के, उनमें ज़्यादा बिजली आ सकती है। अगर आपका कोई भी शेल्टर नहीं है तो आप इस तरह से lightning क्राउच करके जो पोजीशन है आप इसमें बैठ सकते हो। तो इसमें भी काफ़ी आपको मतलब आपका जो सरफेस एरिया है वो अब मिनिमाइज होगा, जिसकी वजह से चार्ज कम एक्यूमुलेट होगा, सर्फ आएगा और उसकी वजह से आपको lightning कम वहाँ पे आप गिर सकती है। Lightning safety dos and do आपको क्या नहीं करना चाहिए। अगर आप जब अगर आप अंदर हो तो आपके सारे telephone cords, electrical wire, metal pipe उनको आप अनप्लग कर दीजिए। आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर दो, ये भी मिथ है कि मोबाइल फ़ोन या फिर ईयरफोन नहीं यूज़ करना चाहिए, बल्कि बिल्कुल गलत है, आप मोबाइल फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। मैंने आपको पता ना सिंपल तरीका क्या है, आपको lightning, lightning एक कंडक्टर है, कंडक्टर यानी बिजली है, बिजली कैसे आएगी? चार्जर से आएगी। चार्ज कहाँ है? जो चार्ज जो इलेक्ट्रिसिटी है उसमें चार्ज है। मोबाइल फ़ोन में तो कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती है ना। जब आप उसे प्लग करोगे आप किसी भी मतलब इलेक्ट्रिकल सोर्स है तभी उसमें बिजली आएगी। तो आप जो यूज़ कर सकते हो प्लास्टिक बॉडी है, ठीक है, उसमें कोई ख़तरा नहीं है। कॉर्डलेस फ़ोन यूज़ करते हो, लेकिन जो भी कॉर्ड वाले हैं उनको नहीं यूज़ करोगे। या फिर आपने किसी को फ़ोन किया मोबाइल से, लेकिन जो दूसरी तरफ है, जो जिसका दूसरा घर है आसपास, वहाँ पे टेलीफोन है, तो आप उनको कॉल नहीं कर सकते या उनको अवॉइड करिए कॉल उठाने के लिए। डोंट बा, आप बात नहीं कीजिए, क्योंकि जो वाटर है गुड कंडक्टर है, कहीं आसपास बिजली गिरी है तो वाटर से होते हुए कई बार आपके पास आ सकती है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल अप्लायंस से मैंने बता दिया, कंप्यूटर, टीवी, इन सबको, रेफ्रिजरेटर, इन सबको अनप्लग कर दीजिए। इलेक्ट्रिकल लाइट आप जला सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिकल लाइट में कोई भी ऐसी कंपोनेंट नहीं है जो कि आपको डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आएगी। और ये और अक्सर जो जो Death होती है वो अक्सर जो गाँव में होती है वो इसी वजह से होती है कि वाटर के कॉन्टैक्ट में होती है, या पेड़ों में बिजली गिरती है क्योंकि ओपन फील्ड में रहते हैं। वो ओपन फील्ड में सबसे वो जो खेत हैं, गाँव होते हैं, वहाँ पर ओपन फील्ड होता है, बहुत खेत हो, खेत में क्या है टॉल जो पेड़ होते हैं वही सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग है, वहीं बिजली गिरती है। और जब बारिश होती है उसी के साथ साथ तो पूरा चारों तरफ पानी होता है, तो पानी की वजह से क्या होता है, पानी भी कंडक्टर काम करता है। और जब वहाँ पे लोग घूमते हैं या वो लोग पेड़ों के नीचे शेल्टर लेते हैं तो ऑब्वियसली वो मोर प्रोन होते हैं lightning के। अब एक घरों में lightning रॉड लगाई जाती है, इसका पर्पज़ क्या है, लोगों ने मिसअंडरस्टूड किया कि इसका पर्पज़ क्या है, lightning को अट्रैक्ट करता है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जो lightning है सबसे लो रेजिस्टेंस पाथ है, ताकि आपका जो लाइट है, जो lightning अगर आप फॉल भी होती है तो इस कंडक्टर के ज़रिए आप नीचे हो। तो आप बचने के लिए ऐसा मत करिएगा कि आप घर में जा कर के आपने जो बिल्डिंग है उसे टॉले वहाँ पे वो लगा दे सीमेंट से, ऐसा बिल्कुल भी गलत है। जब भी आप बिल्डिंग बनाते हैं तो एक कॉलम खड़ा होता है, ठीक है, जो ग्राउंड के फाउंडेशन से लेकर के टॉप तक जाता है। उसी कॉलम में जो आप देखा होगा अक्सर जो छतें हैं वहाँ पे सरिया छोड़ दी जाती है या फिर वहाँ पे कपड़े टांगने के लिए एक रॉड लगा दी जाती है, वही एक lightning कंडक्टर होता है। अगर आप अभी अगर जाके वहाँ पे गाड़ते हैं lightning कंडक्टर सीमेंट से तो बिल्कुल भी गलत है और इससे आपके घर को डैमेज हो सकता है। तो lightning कंडक्टर हमेशा कॉलम में होना चाहिए, जिसका कि जो डायरेक्ट जो कॉन्टैक्ट होगा मेटल का कॉन्टैक्ट डायरेक्ट फाउंडेशन में जाए। अब क्या आप इसमें ये भी रीज़न कि इस समय काफ़ी तूफान आ रहे हैं, क्या वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, ईस्टर्न डिस्टर्बेंस है, उससे lightning होती है, पर मैंने आपको समझा ही दिया है बिजली किस तरह बनती है। चार्ज होते हैं, चार्ज क्या होते हैं, समर के टाइम पे होते हैं, तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, ईस्टर्न डिस्टर्बेंस जो मानसून आते हैं, इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है बिजली बनने का। अब कौन कौन से मिथ हैं उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। जो lightning है वो एक जगह पे दोबारा नहीं गिरती, बल्कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं। आपने आईफल टावर देखा होगा, ये एम्पायर स्टेट बिल्डिंग देखी होगी, अक्सर यहाँ पे आपने देखा होगा यहाँ पे एक मेटलिक रॉड है, तो ये टॉप सरफेस में यहाँ पे मेटलिक रॉड सरफेस है, वो इसलिए नहीं है कि कोई मॉन्स्टर आ गया यहाँ पे कुछ अब आ, मतलब इसे इस साथ खेले। lightning जो टॉर्च होती है सबसे ऊपर जो रॉड होती है वो इसीलिए लगाई जाती है ताकि lightning से सेफ़ हो, और इस तरह से लगाने से बिल्डिंग पूरी तरह से सेफ़ होती है। इसका मतलब ये नहीं कि अगर यहाँ पे बिजली गिरी तो अनसेफ है, ये इसीलिए लगाया था ताकि सेफ़ हो। lightning क्या है, डेंजरस होती है। lightning जो होती है ये रेनिंग में डेंजरस होती है, बल्कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं। lightning क्या है समर सीजन में होती है, बल्कि समर में ज़्यादा होता है। मैं आपको आगे एक एग्जाम्पल दिखाऊंगा, वहाँ पर आपको ये समझ में आया कि इक्वेटर वाले एरिया है वहाँ पर सबसे ज़्यादा lightning होती है, और ये मोस्टली समर में ही होती है। रेनिंग में ऐसा रेनिंग में होती है, लेकिन मोर केसेस क्या lightning होने के समर ही होते हैं, क्योंकि एवापोरेशन ज़्यादा, एवापोरेशन ज़्यादा तो cloud ज़्यादा एक्युमुलेट है, cloud एक्युमुलेट होंगे, चार्जेस होगा, चार्ज होगा तो ऑब्वियस है कि बिजली कड़केगी। दूसरा तीसरा एक मिथ है कि आप ईयरफोन लगाएंगे तो भी आप मतलब lightning के ज़्यादा प्रोन होंगे या lightning के ये भी बिल्कुल गलत है। Rule of thirty by thirty ये भी एक मिथ है जिसमें ये कहा जाता है कि अगर आपने देखा है हाँ कि if you hear the thunder in less अगर तीस सेकंड के अंदर आपने सुनी है तो light is sufficiently close to you should safely अगर आपने तीस सेकंड के, तीस सेकंड आप जब बिजली कड़की और आवाज़ आने के बीच में तीस सेकंड का है तो आपको घर के अंदर भाग जाना चाहिए, जबकि ऐसा बिल्कुल भी गलत है। पर यह है कि अगर बिजली कड़की है तो आपको जब तक स्टॉर्म रुक नहीं आता है तो तीस मिनट तक आपको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। People carry an electrical charge अगर किसी को बिजली लगती है तो कई बार ऐसे कहते हैं कि उसमें इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज उसे मत छुओ, इलेक्ट्रिकल चार्ज उसको मत छुओ, आप में बिजली लग, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। In a fraction of time आपके बॉडी से होते हैं वो तुरंत ग्राउंड में चली आती है, ठीक है। इसमें आपके शूज़ सैंडल कुछ नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा चार्ज होता है आपके शूज़ ये सैंडल हो गई, आपके जो टायर होते हैं वो भी कुछ बचा नहीं सकते आपको, ठीक है। तो जब उनकी हेल्प करिए जिसको भी lightning स्ट्राइक हुई। या अगर आप आउटसाइड हैं तो lie flat on the ground, ये भी एक मिथ है कि बाहर हो तो ज़मीन में लेट जाओ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर आप ज़मीन में लेटोगे तो आप खुद ही सोचो कि आपका जो पॉजिटिव चार्ज सरफेस एरिया बढ़ेगा तो ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज अकुमुलेट होगा आपके सरफेस, तो उसकी वजह से lightning क्या है ज़्यादा की ज़्यादा आप मोर डेंजर में हो lightning के। अगर आप इस lightning क्राउच वाले पोजीशन में बैठोगे तो आप कम डेंजर हो, अपने सरफेस एरिया को मिनिमाइज कर देते हो। एक कई बार एक मिथ है कि ग्रीस lightning भी एक तरह की वैरायटी है, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ग्रीस lightning नाम की कोई चीज़ नहीं है। ग्रीस lightning मतलब होता है स्विफ्टली होता है। अगर आप फ्रे फ्रेज फाइंडर मैंने इसको सर्च किया था ग्रीस lightning है, तो इसमें बताया कि एटीन थर्टी थर्टी थ्री में एक the Boston Lincoln Louth Spalding Spalding करके एक हेराल्ड न्यूज़पेपर चलता था एटीन थर्टी थ्री में, जिसमें ये कहा कि वो इतनी तेज़ बोलते हैं जैसे एक lightning, यानी एक मेटाफर की तरह है। ये आपको एक बैंड दिख रहा है, ये भी ये भी ऐसा क्लेम करते हैं कि इनकी जो कार है वो lightning स्पीड से चलती है, जबकि ये सारे मिथ हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये जो बैंड है जॉन ट्रेवोल्टा इस बैंड में, जिसमें कि ये कहा जाए कि इनकी जो कार है वो lightning स्पीड से चलती है, ये सारे मिथ एक मेटाफोर है, अलंकार की तरह यूज़ किए जाते हैं। अब आठवां मिथ ये है, ये काफ़ी है, जोसेफ प्रिस्टले जी ने ऐसा कहा, जोसेफ प्रिस्टले का नाम सुना होगा आपने, जिन्होंने ऑक्सीजन की डिस्कवरी की थी। उन्होंने ये कहा है कि जो बेंजामिन फ्रैंकलिन, उन्होंने काइट जब उड़ाई थी अपने बेटे के साथ, तो तब उनको ये पता चला, बेटे यानी विलियम के साथ उन्होंने जब काइट उड़ाई थी विलियम फ्रैंक फ्रैंकलिन के साथ, तब उनको इलेक्ट्रिसिटी यानी lightning का इस फेनोमेना का पता चला। बल्कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल ही फेक न्यूज़ मतलब स्प्रेड की गई है। ऐसा नहीं होता कि अगर इस, इसको प्रूव करने के लिए नासा के साइंटिस्ट है टॉम टकर, इन्होंने भी सेम जो उन्होंने काइट बनाई थी उस टाइम पे, जो बेंजामिन फ्रैंकलिन के टाइम जो काइट मिलती है उसी काइट को बनाने की कोशिश की, वही सिल्क के रॉड में एक वहाँ पे की फंसाई थी, उसी को उड़ाना है। तो इसमें तो बिल्कुल ही मतलब एक्सपेरिमेंट काम नहीं हुआ। अगर स्पार्क अगर उन्होंने देखा भी होगा बेंजामिन फ्रैंकलिन, तो जो की और सिल्क रॉड के बीच में जो स्टैटिक इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज है उसकी वजह से स्पार्क क्रिएट होगा, और ये बिल्कुल भी एक मिथ है, ऐसा नहीं हुआ था। रबर टायर होना कार will protective, कई बार कहते हैं कि लोग अगर कि कार में चले आओ तो आप सेफ हो। पहली बात तो आपको कन्वर्टिबल कार में जाना जो कि ऊपर से ओपन होती है, वो बिल्कुल ही मूव प्रोन हो कंडीशन ये है कि आपका डायरेक्टली शायद आपके बॉडी के साथ lightning का कॉन्टैक्ट हो। दूसरी बात, अगर आप कार में हो तो कार एक तरह से एक्ट करती है। आ, कार के आप जो आप ये मिथ होगा कि आप जो रबर टायर है वो आपको इंसुलेट करते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं। जो रबर टायर होते हैं बहुत ही पतले होते हैं, जबकि lightning जो होती है वो मिलियंस ऑफ वोल्ट का उसमें पोटेंशियल डिफरेंस होता है, इलेक्ट्रिकल फील्ड होती है, तो आपको बिल्कुल भी नहीं बचा सकती है। ऐसी हाल आप देख ही सकते हैं किस तरह से lightning के टाइम पे ऐसा कंडीशन हो सकती है। हाँ ये है कि अगर आप बस में हैं या किसी वैन में हैं तो आप अपने शी मतलब कांच बंद कर दीजिए। आप कार में भी है तो कांच बंद कर, दरवाजे बंद कर दीजिए, जिसकी वजह से आपको जो जो बॉडी है वो फराडे केज की तरह काम करे और जो सारा चार्ज है वो अर्थ में डिसिपेट हो अर्थ में डिसिपेट हो सके। तो ये सारे रीज़न आपको शायद मिथ आपके दूर होंगे। अब अब आपका क्वेश्चन है कि क्या जो प्लेन है वो जो काफ़ी cloud से करीब होता है, क्या उसमें lightning हिट हो सकती है? ऐसा होता नहीं है अक्सर। हाँ, थाउजेंड्स में भी एक प्लेन होता है जिसमें कि lightning होती है और वो भी क्रैश नहीं हो पाता है, ईजिली वो वहाँ से वहाँ से बाहर निकल आता है। आपको पैन अमेरिकन वर्ल्ड एयरवेज की फ्लाइट टू वन फोर के बारे में बता दूँ, जो कि बोइंग सेवन ओ सेवन फ्लाइट में एरोप्लेन था। इसमें क्या हुआ, जो फ्यूल टैंक था इसमें भी lightning वजह से प्लेन क्रैश नहीं हुआ, फ्यूल टैंक में आग लगी थी। क्यों हुआ? क्योंकि जो उस समय का जो फ्यूल होता है वो काफ़ी इतना वेल डेवलप नहीं था। आजकल के तो काफ़ी रिफाइंड एविएशन फ्यूल्स आ रहे हैं। साथ साथ जो एल्यूमिनियम जो प्लेन होता है उसमें एल्यूमिनियम की बॉडी होती है, ये थिनर पार्ट्स होते हैं, नोज विंग विंग्स हो गए, जैसे होल्स होते हैं पंच, जिसमें कि lightning ईजिली पेनिट्रेट करती है, लॉट ऑफ इलेक्ट्रिक, इन सब के इन सब के होते हुए भी वहाँ पे lightning क्यों नहीं आती, ये क्वेश्चन आपके मन में अक्सर आता होगा। तो जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो सब ग्राउंडेड होते हैं। जितना रेडार होता है वहाँ पे एक कंडक्टिव चिप लगाई जाती है, और जितने ताकि जो रेडार है उसकी सेंसिटिविटी ख़त्म ना हो, और जो फ्यूल है वो काफ़ी फ्यूल टैंक भी काफ़ी इंजीनियर्स ने उसको इतना रिग्रेस बना दिया कि इस तरह के झटके को महसूस ईजिली मतलब अब्जॉर्ब कर लेता है। और जो फ्यूल होता है वो इतना समय चलते चलते जो एविएशन फ्यूल है वो काफ़ी इतना रिफाइन हो चुका है कि इसलिए उसमें आग नहीं लग पाती। वो सारा का सारा एक मेटलिक केज के अंदर होता है और ये पूरा का पूरा फराडे केज के प्रिंसिपल पे बेस्ड है। अगर फिर अगला आप बात करोगे जो समुद्र में जो बिजली गिरती है क्या उससे फ़िश क्यों नहीं मरती है? वाटर, अब चूँकि जो वाटर होता है हाई हीट कैपेसिटी होती है, बहुत सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता है, लेकिन जो lightning होती है उसमें इतनी एनर्जी नहीं होती कि पूरे का पूरे सी को एक साथ वार्म कर सके। और हालांकि वो स्किन इफेक्ट होता है जिसकी वजह से बच जाता है सारा का सारा सी, उसमें सॉल्ट वाटर वाटर होता है और वो जो कि कंडक्टिव उसे बनाता है, लेकिन जो, जो lightning होती है कुछ डेप्थ तक ही जाती है। और ये भी देखा गया अगर आप वहाँ पे बोटिंग करने जाते हो, फिशिंग करने आते हो, तो थर्टी परसेंट चांसेस है कि आप वहाँ पे lightning से हीट हो सकते हो। क्योंकि अगर आप ग्राउंड तो है नहीं, अगर आप वहाँ पे अगर आप बोट में भी कहीं lightning होती है तो आप जंप करोगे और जंप जिस एरिया में जंप करोगे काफ़ी दूर तो होगा नहीं, वो सैलिन वाटर कंडक्टिव होता है, तो उस काफ़ी कम एरिया तक ही वो lightning वहाँ तक स्प्रेड हो पाती है और करंट वहाँ हो जाती है और काफ़ी कम डेप्थ तक होती है। ऑब्वियस है जो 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 फिशेज़ है वो काफ़ी इंटेलिजेंट होती है, वो जब भी lightning जैसी कंडीशंस अगर बनती भी हैं विदाउट थंडर क्लैप के, वो ऑब्वियस है नीचे चली जाती है काफ़ी डेप्थ तक। अब आपको intresting फैक्ट बताता हूँ कुछ lightning के।
पर ईयर अर्थ में लगभग 350 मिलियन स्ट्राइक्स होती है lightning के। लगभग अगर आप इसे कैलकुलेट करते हो तो फोर पॉइंट फाइव से लेकर फाइव तक स्ट्राइक्स आपको पर सेकंड आपको देखने को मिलेगी। पूरे अर्थ में हाईएस्ट डेंसिटी इक्वेटर में देखने को मिलेगी, जहाँ टेन फ्लैशेस पर किलोमीटर स्क्वायर है। और लीस्ट डेंसिटी जो होती है पोल में लगभग वन फ्लैश ही गिरती है कई किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में। Lake MARACAIBO की बात करते हैं, यहाँ पे लगभग टू फिफ्टी टू फिफ्टी ढाई सौ से ज़्यादा फ्लैशेज आपको देखने को मिलेंगे पर किलोमीटर स्क्वायर के, जो कि नेचुरल लाइट हाउस की तरह काम करता है बहुत सारे सेलर्स के लिए। इसका कुछ मेन रीज़न जो साइंटिस्ट ने बताया, सबसे पहले इक्वेटर के टेन डिग्री नॉर्थ है। इक्वेटर मैंने बताया था ना, सन काफ़ी इन्फ्लुएंशियल होता है lightning को प्रमोट करने के लिए। दूसरा है कि वाटर वेपर जो कैरिबियन सीज है, जो विंड्स आती हैं वो काफ़ी वाटर वेपर लेकर के आती हैं, जिसकी वजह से cloud एक्युमुलेट होता है, चार्ज एक्युमुलेट होता है क्लाउड्स में। और साउथ वेस्टर्न जो होते हैं, यहाँ पे एक जो माउंटेन रेंजेस है उसकी वजह से भी काफ़ी ये हेल्पफुल होता है कि जो cloud और cloud जो है कूल एयर है और जो हॉट एयर है उसकी वजह से, उसके डिफरेंस की वजह से भी काफ़ी यहाँ पे वहाँ पे आपको क्लाउड्स देखने को मिलते हैं। तो I hope आपको लेक्चर पूरा समझ आया होगा और किस तरह से lightning होती है पूरा आपको समझ गए होंगे। तो thanks for watching. इसको आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी भाई बहनों के साथ, और इसे सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल मत भूलिएगा। Om Shanti.